भारत जोडो यात्रा जो राहुल गांधी की है वो न्यू फ्रेंट्स कॉलनी के पास पहुंच चुकी है और यहां से मान के चलें कि आधे घंटे का वक्त लगेगा और जब ये यात्रा आस्रम चौक पहुंच जाएगा और उससे पहले मैं स्थिती दिखा दूँ हर जगह कि राजनिती ग्रूप से आपको सक्रिय नजर नहीं आते थे आज तक दिल्ली कॉंग्रेस में पिछले कुछ सालों में वो अचानक से आपको सड़क पे नजर आएंगे तो इस यात्रा की एक ये बड़ी उपलब्धी कह सकते हैं कि तमाम जो कॉंग्रेस का कैडर है वो का के आएंगे तो वो संभब नहीं है जिस हिसाब से यात्रा निकलती है जिस रफ्तार से चलते हैं रहुल गांधिया उनके आसपास जो भीड होती है उसके साथ चलने वाले लोग ना तो कोई सोसल डिस्टेंसिंग का मेंटेन कर पाएंगे ना है किसी के चेहरे पे मास्क र नजर आएंगे वो कहीं पर भी आपको वो तैयारी तो नहीं दिखेगी लेकिन ये जरूर नजर आएगा कि कारिकरता आचानक से आपको सड़क पे नजर आ रहें प्रदेश कांग्रेस के तमां लोग हैं वह आपको नजर आएंगे जो इतने सालाओं से नजर नहीं आतरे वज़े से यह बहुत बड़ी उपलब्दी है और मैं धन्यवार देना चाहूंगा राहूल जी को जिन्होंने सब को फिर से एक बारी जान डाल दी और जैसे दिल्ली में यात्रा आई है कारेकरतां में जान आ गई है और कारेकरता जो है वो हर तरीके से राहूल जी के साथ चल कोवेट प्रोटकॉल लागू करे कोवेट प्रोटकॉल लागू नहीं किया गया है और कल का जो नोटिफिकेशन है उसमें मास्क अनिवारे नहीं किया गया है लेकिन फिर भी हमारे कुछ साथी मास्क लगा के चल रहे है और कुछ साथी जो है वो मास्क नहीं लगाया लेकि वो जान रहे हैं कि एक राष्टी हित में कोई नेता सारे समाज के हर बर्ग को एकटा करके एक सार ले के चलने वाला है इसे लोगों में उनके परती प्यार है और आ रहे हैं सब लोग अपना प्रोटोकॉल के तहर चल रहे हैं कोवीट का भी कई लोग नियम का पालन कर रहे हैं हम सब लोग जितने भी कारे करता सिर्फ समाज के लिए सारे के सारे एक जुट हो करके राउल गांदी के जो इस संकल्प है देश को एक करना देश में जो खाई है देश एक हो वो ठीक है लेकिन क्या आपको ये लग रहा है कि कम सकम इस यात्रा से कारिकरता सब एक हो रहे हैं बहुत वर्साओं से जो प्रदेश कॉंग्रेस से जुड़े हुए तमाम कारिकरता थे वो कम सकम सड़क पे नजर आ रहे हैं वो हिंदू मुस्लिम सी किसाई सब को लेके चल रहे हैं हर तबका चाहे अमीर हो चाहे गरीव हो चाहे चोटा हो चाहे बड़ा हो बच्चे बुड़े नोजवान राहुल जी ने एक निया जोश भर दिया है और यह जोश दोजार चोबिस में आप देखना के केंदर के अंदर हमारी कांग्रेसी सरकार दुबारा से आएगी और अच्छे भवमत से आएगी अगर यह यातरा पहले दिल्ली में आ जाती तो MCD में दिल्ली की कांग्रेसी सरकार होती यह कार करता हूं का उपसा है और यह देखा आपने किस तरीके से कह रहे हैं कि जमीन पर भारत जोडो यातरा का असर हुआ है हालांकि सवाल यही है कि रातरा का मकसद राजनितिक है कि सामाजिक है अभी इसको लेकर सपश्टा बाकी है लेकिन राहूल गांधी जब दिल्ली पहुंचे है तो एक बार फिर उन्होंने संग और बीजेपी पर हमला बोला है और अन्दाज और शब्द वही हैं राहूल गांधी ने कहा कि बीजेपी और संग देश में नफरत फैला रहे हैं कि आज कल बीजेपी आड़ेस में क्या किया है हिंदुस्तान को बातने का काम किया है पूरे हिंदुस्तान में नफरत प्राइब चलने से पहले मैंने सोचा था है कन्या पुमारी से शुनुक करने से पहले मैंने सोचा था है पूरे देश में नफरत था है है मैं घवरा मगें किन्या कुमारी से में सीचाigs निकला मुझे बात पता लगी तो जिट नपरत नहीं है इस देश में सिर्फ मौकबत है चुने दोग कुझे ऊप पहला रहे हैं मतल हिंदुस्तान का आम नाघ्रिक हिंदुस्तान का और किसान लुक्त हिंदुस्तान का युआ शे chamber गाता शुल लाएं करने की बाते हाथ मिरा कर आगय भड़ने की बात88 कि यत्रा मों देखिए कि में तीन अजार किमोकर चले है है यह चोटा सा हिंदुस्तान है दि自 girl है इसमें हर्दन के लोग दर मिटाया मंधरेडाने मादूरों के दिल में जबावानी हमने किसानों की कर्दा माफिकी दर मिटाया जब जमीना दिकरन भी लाए डर मिटाया कि नोट बंदी में तर्मिकाया जलत GST ने घर मिटा है COVID के समय इनने जो किया उससे घर मिटा जब किसान तो भीवा नहीं मिलता घर मिटता है तो इनकी सारी की सारी policies बेरोज़ारी से घर मिटा इनकी सारी की सारी policies धर कराने की policies Google Play Store या App Store पर.